हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा मराठी का फर्स्ट टॉपिक जो कविता है उसके क्वेश्चन आंसर देने वाला हूँ। इसका एक्सप्लेनेशन मैंने ऑलरेडी दे दिया, आप चैनल पर जाकर देख सकते हो, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे आगे के वीडियोस मिलते रहे। मैं Marathi, English, Hindi, mathematics, history, civics, geography सारे वीडियोस आपको मिलेंगे इस चैनल के, वो भी हिंदी में एक्सप्लेनेशन एकदम ईजी तरीके से, ठीक है। तो चलो अभी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर क्या है, हमारा जो हमारी जो पोएम है उसका नाम क्या है, कविता का नाम Amhi chalvu हा पुढे वारसा। इसका मतलब क्या है कि मैं इस विरासत को आगे बढ़ाऊंगा। क्या है वो हमने पोएम के एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन में देखा, वो विरासत क्या है, टीचिंग्स, जो गुरु हमें टीचिंग्स देते हैं, जो हमें सिखाते हैं, उसको हम आगे बढ़ाएंगे, उसको विरासत यहाँ पर बोला है। तो देखो फर्स्ट क्या है यहाँ पर शब्दार्थ, इसमें फर्स्ट क्या है वारसा, मतलब क्या वडिलोपार्जित, पार्जित, ये थे अर्थ थोरांची शिकवण। मतलब क्या बोल रहे हैं कि इसका मतलब होता है हेरिटेज, जो हमें अपने मतलब, अ, माँ बाप से, दादा दादी से जो मिलते हैं हेरिटेज। लेकिन यहाँ पर अर्थ क्या है, इसका वारसा अर्थ होता है, इसका मतलब है कि जो टीचिंग्स हमें गुरु से मिलती है वो, ठीक है। सेकंड क्या है ज्ञान रूपी, इसका अर्थ क्या है वसा ज्ञानाचे व्रत, मतलब कि ज्ञान के रूप में, ठीक है, जो हमें टीचिंग्स मिलती है वो ज्ञान के रूप में, ऐसा आप बोल सकते हो। थर्ड क्या है बंधु, इसका मीनिंग क्या है भाऊ, मतलब ब्रदर आप बोल सकते हो, भाई। फोर्थ क्या है स्नेही, मतलब सोबती आप बोल सकते हो, फ्रेंड बोल सकते हो। माउली, माउली का अर्थ क्या आई, मतलब कि मम्मी, ठीक है, मॉम जिसे आप जो भी बोलते हो अपनी मम्मी को। सिक्स में कवड़चा, इसका मतलब है किरणाचा झोत उन्हाची तिरीप, मतलब कि जो सन रेज आप बोल सकते हो, जो किरण रहती है, जो लाइट रहती है, उसको हम बोलते हैं, ठीक है। सेवन क्या है फलद्रूप, मतलब इसका मीनिंग क्या है आपका फड़ानी लगड़ ले लिया, मतलब कि फ-, फलों से, फ्रूट से लदा हुआ। एट्थ में क्या है धीरता, मतलब कि धिटाई, धैर्य आप बोल सकते हो कि एकदम बाहर निडर आप बोल सकते हो, ठीक है। उसके बाद नाइन्थ में क्या है शूरता, मतलब शौर्य पराक्रम, मतलब आप बहादुर बोल सकते हो। वीरता मतलब पराक्रम, वही अर्थ है यहाँ भी, मतलब बहादुर आप बोल सकते हो, ठीक है, बहुत ही हिम्मत वाला। इलेवेंथ में क्या है धीरता, मतलब कि धिटाई, धैर्य, ये देखो ये वापिस यही रिपीट हुआ है, धिटाई जो हमने देखा है यहाँ पर वही है सेम। थर्टीन में क्या है नम्रता, मतलब कि शालीनता, इसका मतलब होता है एकदम कामनेस, कामनेस आप बोल सकते हो, एकदम शांत स्वभाव का, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आपको सेकंड में क्या है, समानार्थी शब्द है। फर्स्ट का इसमें पिता मतलब वडील, जिसको हम, अ, फादर बोलते हैं, ठीक है, इंग्लिश में। बंध मतलब क्या भाऊ, बंधु रहेगा यहाँ पर। माउली का क्या है आई मतलब मम्मी। वृक्ष का झाड़ जिसको हम पेड़ बोलते हैं, ट्री बोलते हैं। सूर्य का क्या है रवि, ठीक है। ये सब समानार्थी। समानार्थी मतलब क्या होता है, ये भी शब्दार्थ जैसे ही रहता है, यहाँ पे हम मीनिंग लिखते हैं शब्दों का। थर्ड में क्या है विरुद्धार्थी शब्द, यहाँ पर आपको क्या करना है अपोजिट लिखना है। पहला क्या है सावली, सावली का अपोजिट क्या ऊन, सावली मतलब छाव, ऊन मतलब आप बोल सकते हो धूप। गुणी का क्या है अवगुणी। अज्ञान, इसका क्या अपोजिट है ज्ञान। कीर्ति, इसका अपोजिट है अपकीर्ति।
फिफ्थ में सज्जन, इसका अपोजिट है दुर्जन। क्लियर हो गया। अब चलते हैं फोर्थ में। देखो फोर्थ में आपको क्या दिया गया है, एक दोन वाक्यात उत्तरे लिहा। पहला क्या है, कवितेतून कवीनी कोड, अ, कोणते आश्वासन दिले आहे। तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, कवितेतून क-, कवीनी सद्गुण अंगीकारून आम्ही गुरुनी दिलेला वारसा पुढे चालू, पुढे चालू ठेवू हे आश्वासन दिले आहे। क्या बोले, कवि ने ये आश्वासन दिया है कि हमें जो हमारे जो सज्जन जो गुरु हैं, ये जो बहुत अच्छे जो गुरु हैं, इनकी जो टीचिंग हमें मिलेगी इसको हम आगे बढ़ाएंगे, ये उन्होंने आश्वासन दिया है, ये उन्होंने, अ, प्रॉमिस किया है, आप बोल सकते हो। ठीक है। सेकंड में क्या है, विद्येसोबत गुरुकडे, गुरुकडून कोणते गुण शिकव-, शिकवावेत। क्या यहाँ पर बोल रहे हैं कि पढ़ाई के साथ साथ गुरु हमें और कौन-कौन से गुण शि-, सिखाते हैं, कौन-कौन सी क्वालिटीज़ उनसे हमें और मिलती है। तो क्या है, विद्येसोबत गुरुकडून धीरता, शूरता, वीरता, नम्रता हे गुण शिक-, शिकावेत। क्या वो यहाँ पर बोल रहे हैं कि पढ़ाई के साथ साथ जो गुरुजी हैं उनसे हमें क्या मिलता है, हमें एक साहस, हमें एक, अ, कैसे कि हमें अपनी मुश्किलों का सामना करना वो मिलता है, हम बहादुर बनते हैं, हम, हमें उनसे शूरता मतलब कि बहादुरी, आ, मुश्किलों का कैसे डटकर बहादुरी से सामना करना है वो, और एक नम्रता मतलब कि एकदम काम कैसे रहने को, बहुत नॉलेज मिलने के बाद भी घमंड नहीं आना चाहिए, गुरूर नहीं आना चाहिए, एकदम काम रहना चाहिए। तो ये सब चीज़ें हमें गुरु से सीखने मिलती है, ये सब गुण हमें मिलते हैं। ठीक है। थर्ड क्या है, गुरु कोणा समान आहेत। क्या बोले, गुरु किनके जैसे है, किनके समान है। तो हम क्या उत्तर लिखेंगे, गुरु पिता, बंधु, स्नेही, माऊली यांच्या समान है। क्या बोले, जो गुरु है वो हमारे पिता जैसे, हमारे दोस्त जैसे, हमारे भाई जैसे, हमारी जो हमें मम्मी प्यार करते हैं, जैसे ममता हमें मम्मी दिखाते हैं, उनके जैसे समान है, उनके समान है, ऐसा आप बोल सकते हो। ठीक है। चलो भी फिफ्थ में चलते क्या है, यहाँ बोले आकृति पूर्ण करा। यहाँ पर फर्स्ट क्या है, आम्ही चालवू हा पुढे वारसा या गीताचे कशी। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, तो उत्तर यहाँ पर आपका है जगदीश खेबुड़कर। ठीक है, ये हमारे हैं जिन्होंने ये कविता लिखी है, आपने देखा होगा और एक्सप्लेनेशन देखा होगा, उसमें आपको मालूम होगा। अब देखो सेकंड में क्या है, क्या बोल रहे हैं, गुरु म्हणजे कोणाची सावली। क्या बोल रहे हैं कि जो हमारे गुरु है उसका मतलब कौन सी छाँव, उनका एग्जाम्पल किससे लिया, तो क्या है, कल्प वृक्षाची। कल्प वृक्ष मतलब कि जो एक पेड़ होता है जिसमें हमें, हमें फ्रूट मिलता है, मतलब कि एक ऐसा पेड़ जो हमें हर तरीके से फ़ायदा देता हो। जैसे कि एक अभी समझ लो कोई पेड़ रहे जिस पे फल भी आता है, गर्मी के टाइम उसके छाँव में भी बैठ जाते हैं ताकि हमें सुकून मिले, तो हर तरीके से हमें क्या करता है वो फ़ायदा देता है, तो उसको कल्प वृक्ष, कल्प वृक्ष बोलते हैं। तो उसी तरीके से हमारे गुरु है, हमें हर तरीके से हमें फ़ायदा देते हैं, हमें, आ, उनसे फ़ायदा मिलता है। ठीक है, चलो अभी प्रश्न नंबर सिक्स में चलते हैं। तो यहाँ पे देखो सिक्स में क्या आपको बोल रहे हैं, खालील ओळीचा तुम्हाला समजलेला अर्थ लिहा। क्या बोले कि यहाँ पे जो आपको लाइंस दी गई है इसमें से आपको क्या समझ रहा है उसका अर्थ आपको लिखना है। तो क्या है, शिकू धीरता, शूरता, वीरता, धरू थोर विद्ये विद्येसवे नम्रता। तो इसका और अभी आगे देखो, मनी ध्यास हा एक लागो असा। तो इसका एक्सप्लेनेशन हमें देना है अपने वर्ड्स में, या तो जो जैसा मैंने लिखा है ऐसे भी आप दे सकते हो। तो देखो यहाँ पे उत्तर क्या है, आम्ही धैर्य शौर्य व पराक्रम शिकणार आहोत। भोर ज्ञानसोबत आम्ही मनात नम्रता धारण कर असा ध्यास सदैव असो अशी मनोमन प्रार्थना आहे। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि हम धैर्य शौर्य व पराक्रम, मतलब कि हम कैसे बहादुरी से हमें दिखाना है, कैसे हमें वीरता दिखाना है, ये सब चीज़ें हम सीखते हैं और ज्ञान लेते हैं। और उसके साथ साथ हम ये भी सीखते हैं कि हमें कैसे काम रहना है एकदम, मतलब कि जब हमें इतना ज्ञान मिल जाए तो हमें घमंड नहीं करना है, ठीक है, हमें तकब्बुर में नहीं आना है, हमें कैसे शांत रहना है। जैसे कि लोगों में बहुत ज़्यादा कुछ, किसी के पास पैसा आ गया या बहुत ज़्यादा नॉलेज आ गई, पढ़ लिया, तो लोगों में घमंड आ जाता है। तो क्या बोल रहे हैं कि हमें नॉलेज लेने के साथ साथ घमंड में भी कैसे नहीं आना है, ये चीज़ें हमें सीखनी है। ये हमारे मन में एक प्रार्थना है, एक निश्चय हमने किया, आप बोल सकते हो। ठीक है, क्लियर हो गया। चलो अभी आगे चलते हैं। अब देखो प्रश्न नंबर सेवन में क्या है, खालील अक्षरापासून अर्थपूर्ण शब्द तैयार करा। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि हमें कैसे भी जंबल वर्ड्स दिए गए, एक प्रॉपर प्रॉपर हमें मीनिंगफुल वर्ड हमें प्रिपेयर करना है। ठीक है, तो क्या है इसमें र स व, तो हम इसको क्या करेंगे, वारसा, जिसका मतलब होता है, आपको मैंने अभी बताया था हेरिटेज, जो हमें विरासत में जैसे आप बोल सकते हो जो मिलता है उसको हम वारसा बोलते हैं। सेकंड में क्या है, लीमा, इसका देखो लीमा क्या होगा, ये हम बन, बना देंगे माउली। यहाँ पे देखो ऊ भी आए आना चाहिए, ठीक है, वो रहेगा आपको एग्जाम में, यहाँ पे दिया ना माउली हो जाएगा। क्लियर हो गया। चलो अभी चलते हैं प्रश्न नंबर एट पर। तो देखो यहाँ पर प्रश्न नंबर एट में क्या है, कवितेतील शेवट समान असणारे शब्द लिहा। क्या बोले कि यहाँ पर जो सेम साउंड वाले जो वर्ड आए हैं ना, हमें वो लिखना है। सेम साउंड नहीं, जैसे जो वर्ड्स एक साथ आते हैं ना वो हमें लिखना है। जैसे कि माउली साउली, यहाँ पे वीरता, वीरता नम्रता और पालन शासन, इस तरीके से हमें लिखना है। ठीक है, क्लियर हो गया, समझ गया आप। तो I hope ये आपको पूरी पोएम जो है इसका क्वेश्चन आंसर और बाकी के जो भी शब्दार्थ, समानार्थी, विरुद्धार्थी सब अच्छे से समझा होगा। ठीक है, तो आप एक काम करो, इसको अच्छे से पढ़ लो और लर्न कर लो, ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। ओके, तो अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। अगले वीडियो में आपको दूंगा नेक्स्ट चैप्टर, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको अगला चैप्टर भी मिले। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you.